अब देखिए, निर्दलीय विधायकों पर आना चाहेंगे और बड़ी अपडेट आज हम इस मामले से जुड़ी लेकर आए हैं। विधानसभा अध्यक्ष कुलदीप सिंह पठानिया मीडिया से रूबरू हुए। दरअसल आज क्योंकि निर्दलियों को पेशी के लिए फिर बुलाया गया था विधानसभा अध्यक्ष के कोर्ट में, लेकिन दूसरी बार ऐसा हुआ है कि तीनों निर्दलीय विधायक नहीं आए। इससे पहले जब पेशी के लिए विधानसभा अध्यक्ष ने बुलाया था तब भी नहीं आए, आज भी नहीं आए और स्पष्ट तौर पर अब विधानसभा अध्यक्ष ने ये बात क्लियर कर दी है कि जो अंतिम हियरिंग है ये जून के पहले सप्ताह में हो जाएगी, या तो अभी मई के एंड में या फिर जून के पहले सप्ताह में ये अंतिम हियरिंग के लिए उन्हें बुलाने वाले हैं। आते हैं तो भी ठीक है, नहीं आते हैं तो भी ठीक है, ये अपना फाइनल डिसीजन अब अगली हियरिंग के दौरान यहाँ पर देने वाले हैं। दरअसल राजस्व मंत्री जगत सिंह नेगी की ओर से एक और याचिका दायर की गई थी, जिसमें उन्होंने शिकायत ये की थी निर्दलियों को लेकर कि इन्होंने दल बदल कानून को प्रभावित करने की कोशिश की है और इसी को मद्देनजर रखते हुए बड़ी स्टेटमेंट जो आज विधानसभा अध्यक्ष की ओर से दी गई है, उन्होंने स्पष्ट तौर पर यह कह दिया है कि बात इस्तीफा स्वीकार करने की रह नहीं गई है, बल्कि यहाँ दल बदल कानून को भी इन निर्दलीय विधायकों ने प्रभावित किया है। इससे पहले दो बार ये हियरिंग के लिए भी नहीं आए, आज भी नहीं और इससे पहले भी नहीं आए। बार बार ये नियमों का उल्लंघन कर रहे हैं और इसीलिए डिस्क्वालिफिकेशन के संकेत भी यहाँ पर विधानसभा अध्यक्ष की ओर से दे दिए गए हैं। यानी कि अब इस्तीफा स्वीकार करना सेकेंडरी पर है और प्राइमरी अब डिस्क्वालिफिकेशन यहाँ पर हो सकती है, क्योंकि लगातार नियमों का उल्लंघन निर्दलियों की ओर से किया जा रहा है। हालाँकि निर्दलीय विधायक होशियार सिंह का ये कहना था, जब मामला कोर्ट में चल रहा है तो वो विधानसभा अध्यक्ष कुलदीप सिंह पठानिया के पास क्यों जाएंगे, या मेल के जरिए भी अब उनके उनकी उनके नोटिस का जवाब नहीं देने वाले हैं। लेकिन आज काफ़ी ज़्यादा कड़े रुख में हमें विधानसभा अध्यक्ष भी नजर आए हैं और बात उन्होंने स्पष्ट तौर पर यह कह दी है कि सबसे पहले तो देखिए एंटी डिफेक्शन लॉ के तहत कहीं ना कहीं मामला बनता था। फिर दूसरी बड़ी बात, अभी तक इस्तीफा स्वीकार हुआ नहीं था, इन्होंने भाजपा ज्वाइन कर ली, दल बदल कानून के तहत इन पर कार्रवाई की जाएगी। यानी कि सबसे पहले अब विधानसभा की कार्रवाई इन पर होने वाली है, फिर उसके बाद अब कहीं जाकर इस्तीफा आता है और अगर डिस्क्वालिफिकेशन हो गई तो एक बड़ी मुसीबत में ये निर्दलीय विधायक फंस सकते हैं, ये हम यहाँ पर ज़रूर कहना चाहेंगे, क्योंकि पिटीशन अभी भी पेंडिंग है विधानसभा अध्यक्ष के पास, यही बात वो बार बार कह रहे हैं और उनके अधिकार क्षेत्र में कोई भी नहीं घुस सकता है। खैर, ये तर्क तो अब यहाँ पर हाईकोर्ट की ओर से भी निकलकर सामने आ गया है। हाईकोर्ट का क्योंकि दरवाजा निर्दलियों ने खटखटाया था, मुख्य न्यायाधीश ने साफ तौर पर यह कह दिया है कि विधानसभा अध्यक्ष के मामले में वो भी इन्वॉल्व नहीं हो सकते हैं और ना ही कोई डायरेक्शन यहाँ विधानसभा अध्यक्ष कुलदीप सिंह पठानिया को कोर्ट की ओर से दी जा सकती है कि उन्हें कितनी जल्दी ये केस निपटाना है या उन्हें इस्तीफा स्वीकार करना है या नहीं करना है। और यही बात आज कुलदीप सिंह पठानिया ने भी क्लियर कर दी है कि जो वो चाहेंगे वही होगा और अभी तक लगातार नियमों का उल्लंघन करते हुए निर्दलीय विधायक आए हैं, अभी तक पेंडिंग उनके पास याचिका है, दल बदल कानून अब उन पर लगेगा, अब इसी के तहत कार्रवाई होगी और इस्तीफे का तो अब यहाँ पर कोई जिक्र होता हुआ नजर ही नहीं आ रहा है। ये भाजपा नेता ही थे और निर्दलीय विधायक ही थे जो बार बार ये कह रहे थे कि जल्द से जल्द इनका इस्तीफा जब स्वीकार होगा तो फिर इनके तीन हलकों में भी उपचुनाव होंगे और इस तरह से छह नहीं बल्कि नौ उपचुनाव Himachal Pradesh में होने वाले हैं। ऐसा कुछ होता हुआ तो नजर आया नहीं, लेकिन अब अपने ही जाल में कहीं ना कहीं फंसते हुए निर्दलीय नजर आ रहे हैं। जो इन्होंने इस्तीफा दे दिया है ये तो स्वीकार अब होगा नहीं होगा, खैर भविष्य के गर्भ में ये बात छिपी है। लेकिन इससे पहले जो कार्रवाई की बात आज विधानसभा अध्यक्ष ने कह दी है कि दल बदल कानून लगेगा, नियमों का जो उल्लंघन किया है उसके, उसे लेकर भी यहाँ इन पर एक्शन लिया जाएगा, तो कहीं ना कहीं बड़ी मुसीबत अब निर्दलियों के समक्ष आ सकती है। और डिस्क्वालिफिकेशन अगर होती है तो इसमें किस तरह का प्रावधान होगा, कितने सालों तक चुनाव नहीं लड़ पाएंगे या फिर लड़ भी सकते हैं तो किस प्रावधान के तहत लड़ेंगे, अब ये कई तरह के सवाल यहाँ पर देखिए उठ रहे हैं। देखिए, पिछले कल दो मंत्री रिकांग पियो पहुंचे थे, जिसमें एक मंत्री विक्रमादित्य सिंह थे और दूसरे मंत्री जगत सिंह नेगी थे। विक्रमादित्य सिंह ने आ, साफ शब्दों में ये कह दिया कि उनका एक विजन है, विकास को लेकर एक विजन लेकर चल रहे हैं, उनकी बड़ी सोच है। लेकिन जो भाजपा प्रत्याशी है वो केवल इतना ही कहना जानती है कि मैं मंडी की बेटी हूँ, इसी पर सहानुभूति ले रही हैं हिमाचल वासियों से। इसके अलावा ना उनकी कोई सोच है ना विजन है। और राजस्व मंत्री जगत सिंह नेगी ने तो बड़ी बात ये कह दी है कि अगर फिर से केंद्र में भाजपा आ गई तो ये सबसे बड़ी गलती लोगों की भी रहने वाली है, क्योंकि आज़ादी आम जनता की इससे छिन जाएगी। ये वही केंद्र की सरकार है जब कोरोना काल चल रहा था तो थालियां बजाई गई और इसके अलावा जिन लोगों की जान जा रही थी उन पर कोई भी गौर नहीं किया गया। लोगों को मरने के हवाले इस केंद्र सरकार ने छोड़ दिया था। अब दोबारा से लोग केंद्र में मोदी सरकार ही बनाएंगे तो इसका खामियाजा उन्हें भुगतना होगा। जगत सिंह नेगी के ये शब्द पिछले कल रहे हैं। हालांकि आज स्पीति में मंत्री विक्रमादित्य सिंह थे, वहां के लोगों को उन्होंने संबोधित किया है और साथ ही साथ अपना विजन भी उनके साथ साझा किया है। और ट्राइबल क्षेत्र के लिए ज्यादा से ज्यादा विकासात्मक कार्य किए जाएंगे, ये दावा मंत्री विक्रमादित्य सिंह की ओर से बार बार किया जा रहा है। दूसरी ओर हमीरपुर में भाजपा की विजय संकल्प यात्रा निकाली गई थी और इसमें केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर थे, उनके साथ पूर्व मुख्यमंत्री प्रोफेसर प्रेम कुमार धूमल भी शामिल हुए थे और नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर भी इस मौके पर देखे गए। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर राजीव बिंदल भी इस यात्रा में पहुंचे थे। हालांकि हजारों की भीड़ आज हमीरपुर में नजर आई है। काफी बड़ा कार्यक्रम आयोजित किया गया था भाजपाइयों की ओर से। अनुराग ठाकुर की बड़ी बात यह थी कि जो 10 वर्षों में मोदी सरकार ने कर दिखाया है वो 60 वर्षों में कांग्रेस की सरकार नहीं कर पाई। दूसरी बात, प्रोफेसर प्रेम कुमार धूमल ने कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए ये कही कि जैसा कैंपेन आज जारी रखा है वैसा ही एक जून तक जारी रखे, ऐसा ही जोश होना चाहिए और हर पोलिंग बूथ पे 10% वोटिंग बढ़ाने का काम करें। जो राम को लाए हैं हम उन्हें ही लाएंगे, ये नारा देते हुए भी आज प्रोफेसर प्रेम कुमार धूमल नजर आए हैं। नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने ऐतिहासिक जीत पहले ही करार दे दी है। इनका ये मानना है कि ऐतिहासिक जीत भाजपा की हिमाचल में होने वाली है और हिमाचल ही नहीं बल्कि अन्य राज्यों में भी ऐतिहासिक जीत होने वाली है। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर के लिए नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने यह कहा कि पांचवी बार इन्हें लोकसभा सीट से सांसद बनाकर दिल्ली भेजा जाएगा। ये पहले से ही यूं तो मोदी सरकार में मजबूत कड़ी साबित हुए हैं, लेकिन अब ये और ज़्यादा नेतृत्व को मजबूत बनाने की कोशिश करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की। ये एक बड़ी बात इन्होंने कही है, क्योंकि बार बार भाजपाई यही कहते हैं कि जो देश का नेतृत्व है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है, वो बहुत ही मजबूत है और इन्हें और ज़्यादा मजबूत बनाने का काम अनुराग ठाकुर करते हैं। आज ऐसा ही दावा फिर से नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर की ओर से किया गया। कुफरी में सीएम थे और मुख्यमंत्री सुक्खू ने आज फिर 1500 का जिक्र किया है। इनका ये कहना था कि 2023 अप्रैल में स्पीति की महिलाओं के लिए 1500 शुरू कर दिए गए थे, फिर फरवरी 2024 में लाहौल की महिलाओं को भी इनकी ओर से 1500 रुपए दिए गए। इसी तरह से बाकी जगहों पर भी 1500 मिलने शुरू हो जाते, लेकिन नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर चुनाव आयोग पहुंच गए और एक बार नहीं बल्कि दो बार बड़ी रुकावटें वर्गों के लिए नेता प्रतिपक्ष बने हैं। इस बार पंद्रह रोकने के लिए चुनाव आयोग गए और इससे पहले नौ हजार करोड़ रुपए जब कर्मचारियों के लेने थे केंद्र से, तो उसमें भी ये बड़ी रुकावट बने हैं। तो बार बार ये रुकावटें पैदा कर रहे हैं, ना केवल सरकार के रास्ते में बल्कि आम जनता के रास्ते में भी। इस बार ये चुनाव ईमानदारी और दगाबाजी के बीच होने वाला है। दगाबाजी को पेश करती है भाजपा और ईमानदारी को पेश करती है कांग्रेस, ये मुख्यमंत्री ने आज कहा है। अगला दौरा अगर हम मुख्यमंत्री सुक्खू का बताएं तो ये ज्वालामुखी के खुंडिया में अब जाने वाले हैं और परसों फिर शिमला संसदीय सीट पर क्योंकि नामांकन भरा जाएगा विनोद सुल्तानपुरी की ओर से, तो उनके साथ शामिल रहने वाले हैं, मौजूद एक तरह से उनके साथ रहने वाले हैं। लेकिन इसी बीच नामांकन प्रक्रिया पर देखिए रोक लग गई है। शनिवार रविवार दो छुट्टियां हैं। हालांकि पहले ही निर्वाचन आयोग ने आदेश जारी कर दिए थे कि अवकाश के दौरान ब्रेक रहने वाली है, जिस वजह से अब इन दो दिनों में तो नामांकन नहीं भरे जा सकेंगे और बड़े चेहरे अभी ऐसे बच रहे हैं जिन्होंने नामांकन प्रक्रिया पूरी नहीं की है। इसमें केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर भी हैं जो कि हमीरपुर संसदीय सीट से प्रत्याशी हैं भाजपा के, और कंगना रनौत भी हैं, ये मंडी संसदीय सीट से भाजपा की प्रत्याशी हैं, इन्होंने भी अभी तक नामांकन नहीं भरा है। शिमला से कांग्रेस के विनोद सुल्तानपुरी हालांकि ये परसों अपना नामांकन भरने वाले हैं और सुरेश कश्यप भी अभी इसमें शामिल हैं जिन्होंने नामांकन नहीं भरा है। तो सोमवार और मंगलवार को अब अच्छी खासी भीड़ उम्मीदवारों की हमें देखने के लिए मिलने वाली है। ये हमने लोकसभा सीट से आपको प्रत्याशी बता दिए, कंगना रनौत, अनुराग ठाकुर, विनोद सुल्तानपुरी और सुरेश कश्यप जिन्होंने नामांकन नहीं भरा है। दूसरी ओर अगर हम उपचुनावों की बात करें तो धर्मशाला से भाजपा के सुधीर शर्मा जो भाजपा प्रत्याशी हैं और कांग्रेस के प्रत्याशी देवेंद्र जग्गी का नामांकन भी अभी आगामी दो दिनों में ही भरा जाएगा, इस तरह की संभावना है। हालांकि बाकी कुछ एक उम्मीदवारों ने भर भी दिया है और साथ साथ में ही हम आपको इस बारे में क्योंकि अपडेट भी दे रहे हैं, लेकिन शनिवार रविवार अब दो दिनों में नहीं भरे जाएंगे। एक और जानकारी हम आपके साथ साझा कर देते हैं क्योंकि ये बात हमने आपको पहले भी बताई थी कि लोकसभा चुनाव में खर्च की सीमा अब बढ़ा दी गई है। प्रचार प्रसार के लिए पचानवे लाख तक प्रत्याशी खर्च कर सकते हैं। इसी तरह से जो विधानसभा सीट पर उपचुनाव होने जा रहे हैं, यहाँ प्रत्याशियों की ओर से 40 लाख रुपए तक खर्च किए जा सकते हैं प्रचार प्रसार के लिए। और जमानत राशि की बात करें तो लोकसभा सीट पर पच्चीस हजार जमानत राशि यहाँ जमा करवानी होगी और विधानसभा उपचुनाव की सीट पर दस हजार तक की जमानत राशि जमा करवानी होगी प्रत्याशियों की ओर से। हिमकेयर योजना पर राहत भरी खबर ये है कि आईजीएमसी में ये सेवा एक दफ़ा फिर से बहाल कर दी गई है। तकरीबन पाँच लाख तक का निःशुल्क इलाज इसमें एक परिवार को दिया जाता है। अधिकृत कंपनी को अदायगी नहीं की गई थी सरकार की ओर से, जिस वजह से सेवा बीच में रोक दी गई थी। हालांकि आईजीएमसी में हिमकेयर का ही साठ करोड़ से ज़्यादा बकाया है, लेकिन पच्चीस करोड़ इसमें से सरकार की ओर से दे दिया गया है, जिसके बाद ये सेवाएं फिर से बहाल हो गई हैं। एक और देखिए यहाँ घटना सामने आई है। ये बैजनाथ उपमंडल की अति दुर्गम घाटी छोटा भंगाल के तहसील मुख्यालय मुल्थान में लंबा डग विद्युत परियोजना में हुई लीकेज से जुड़ी है। यहाँ लीकेज हुई और लीकेज से एक तरह से बाढ़ का मामला वहां पर देखने में आया है, जिसके बाद ऊर्जा निदेशालय की ओर से जांच के आदेश जारी हुए थे और सेफ्टी ऑडिट करवाने के निर्देश भी जारी हुए, क्योंकि संभावना ये जताई जा रही है कि कहीं ऐसा ना हो पेन स्टॉक फटने की वजह से इस तरह की लीकेज वहां पर हुई हो।